हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने YouTube channel LKB study channel. Friends, आज के इस वीडियो में हम आपके लाए POLYTECHNIC GTI maths के चैप्टर एट्थ लघुगणक का Part - 4th। चलिए स्टार्ट करते हैं इस पर कुछ और Important Questions करना। Question number one, question number one है, यदि log x square plus two x base four minus log x plus two base four equal to two हो तो इसमें से हमें x की वैल्यू बतानी है कि क्या होगी। और ये चार ऑप्शन जो दिए गए हैं इसमें से हमें राइट ऑप्शन में टिक करना है। हमें इसमें क्या बतानी है, x की वैल्यू बतानी है। तो हमें क्या दिया, हमें दिया log x square plus two x base four minus log x plus two base four, हमें ये दिया है और इक्वल टू में क्या है, टू दिया है। तब हमें इसमें से x की वैल्यू निकाल के बतानी है कि क्या होगी। अब हम एक फॉर्मूला जानते हैं log m upon n का। तो log m upon n हमारा क्या होता है, log m minus log n, ये हमारा एक क्या होता है, फॉर्मूला होता है। तो ये अगर हम इसे m मान लें, x square plus two x को, इतने को पूरे को हम क्या मान लें, m मान लें, और इतने को n मान लें। और इस फॉर्मूले को ये, इस फॉर्मूले की जो ये राइट हैंड साइड है इससे लेफ्ट हैंड साइड हम लिख सकते हैं। ये log m minus log n है, log m minus log n, तो हम इसे क्या लिख सकते हैं, log m upon n। m की जगह क्या है, x square plus two x, n की जगह क्या है, x प्लस टू, यानी कि ये राइट हैंड साइड से लेफ्ट हैंड साइड के लिए अप्लाई हो गया फॉर्मूला। और बेस क्या है यहाँ दोनों में फोर है, इक्वल टू टू। यहाँ बेस मैंने नहीं लिखा है फॉर्मूले में, वैसे क्या होता है, ई होता है, तो यहाँ ई यहाँ ई फॉर्मूले में। अब क्या है, ये लॉग ऊपर, ये जो हमारा ऊपर x कॉमन है तो x प्लस टू बचेगा, नीचे हमारा x प्लस टू ऐसे ही, बेस क्या है फोर इक्वल टू में टू है। अब ये x प्लस टू से x प्लस टू हमारा कैंसिल, तो हमारे क्या बचा इधर, log x base four equal to two. अगर मैं अब ये log हटाऊं, ये log हटाऊं तो x इक्वल टू क्या हो जाएगा, फोर की पावर टू। हमारे फॉर्मूला होता कि log x, log x base e equal to क्या अगर y, अगर मैं यहाँ से log हटाऊं तो x इक्वल टू क्या हो जाएगा, e की पावर y। तो यही, ये जो फॉर्मूला है इसे मैंने यहाँ पर अप्लाई कर दिया। अब x इक्वल टू फोर की पावर टू यानी कि four into four, four into four sixteen, तो x की वैल्यू कितनी आ गई, सिक्सटीन आ गई। तो ये जो हमारा क्वेश्चन नंबर वन था इसका जो ऑप्शन नंबर सी है वो क्या होगा हमारा right answer. Question two, question two क्या है, यदि log और ये क्या है log बेस वन, फिर log base three, log x base four equal to one दिया है, तो इसमें हमें क्या निकालना है, x का मान निकालना है। और ये जो चार ऑप्शन दिए गए हैं इसमें से राइट ऑप्शन में टिक करना है। तो हमें क्या दिया क्वेश्चन, हमें दिया log बेस वन, फिर ब्रैकेट में log बेस थ्री, फिर ब्रैकेट में log x base four equal to क्या है हमारा वन है। अब ये क्वेश्चन कैसे होगा, ये जो सबसे बाहर वाला log है इस log को मैं हटा दूंगा, इस फॉर्मूले से। अभी मैंने पीछे वाले क्वेश्चन में ये फॉर्मूला बताया था कि अगर कहीं log x base e equal to क्या है, वाई है अगर अगर मैं यहाँ से इस लॉग को हटाऊँ तो x इक्वल टू क्या हो जाएगा, ई की पावर वाई हो जाएगा। ऐसे ही यहाँ ये अगर मैं ये वाला लॉग हटाऊँ तो जो हमारा ये लॉग बेस थ्री और ब्रैकेट में log x base four equal to क्या हो जाएगा, वन की पावर वन, यानी कि ये एक जगह ई की जगह है, ई की पावर ये वन आ गई। ये इस लॉग को हटाऊंगा तो इस पर वन पर ये ये हमारी क्या आ जाएगी पावर, तो इस वन पर ये जो इक्वल में नंबर है ये इसके पावर के रूप में आ जाएगा इस फॉर्मूले से। तो ये log base three log x base four equal to क्या हो गया, वन की पावर वन। अब ये लॉग बेस थ्री ऐसे ही ब्रैकेट में लॉग एक्स बेस फोर ऐसे इक्वल टू वन की पावर वन वन, वन की पावर वन क्या होता है, वन होता। अब ये वाला लॉग हटाऊंगा, जब ये लॉग हटाऊंगा तो हमारे यहाँ क्या बचा, लॉग एक्स बेस फोर। अब ये थ्री की पावर थ्री की पावर क्या हो जाएगी, वन। अब ये लॉग एक्स बेस फोर ऐसे थ्री की पावर वन यानी कि थ्री। अब ये वाला लॉग हटाऊंगा, जब ये लॉग हटाऊंगा तो एक्स इक्वल टू फोर की पावर कितनी हो जाएगी, थ्री। फोर की पावर थ्री का मतलब सिक्सटी फोर, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, सिक्सटी फोर। यानी कि ये क्वेश्चन नंबर जो टू है उसका जो ऑप्शन नंबर डी है वो हमारा क्या होगा, राइट आंसर होगा। क्वेश्चन थ्री, क्वेश्चन थ्री क्या हमारा, एक नाव का log root two base sixteen भाग जल के बाहर है, जल में डूबे जल में डूबे भाग का आयतन है। हमें ये निकालना है कि एक नाव है उसका जो जल में डूबा हुआ भाग है उसका आयतन क्या होगा। और ये जो चार ऑप्शन दिए गए हैं इसमें से राइट ऑप्शन में टिक करना है। पहले हम ये निकालेंगे कि जो लॉग के बाहर भाग है वो कितना है। ये लॉग की टर्म में दिया है, इसे लॉग को हटा के हम ये बताएंगे कि जल के बाहर कितना भाग है नाव का। तो हम क्या करेंगे, हम मान लेंगे माना log root two base sixteen equal to क्या हमारा एक्स। अब यहाँ से अगर मैं लॉग हटाऊंगा तो रूट टू इक्वल टू क्या होगा, सिक्सटीन की पावर एक्स। अब रूट टू, अब ये, ये जो रूट लगा इसका मतलब पावर वन बाई टू होता है, और सिक्सटीन को मैं क्या लिख सकता हूँ, टू की पावर फोर और ये पावर में एक्स ऐसे ही। यहाँ क्या हमारा बेस क्या सेम है, तो हम कहेंगे कि पावर भी, भी आपस में क्या होंगी, एक जैसी होंगी, यानी कि इक्वल होंगी। अब यहाँ क्या करेंगे, तिरछी गुणा, तो eight x equal to one, x equal to one by eight, यानी कि ये जो वन बाई एट है ये नाव का ऐसा भाग है जो क्या हमारे जल के बाहर है। अब हमें हमें निकालना ये है कि जल के बाहर जो भाग है उसका आयतन क्या है। अब हम मान ले रहे हैं कि टोटल भाग कितना है, वन है। अब अगर टोटल भाग वन है, अब वन बाई एट यानी कि एक बटा आठ भाग क्या हमारा बाहर है, तो अगर ये जो बाहर भाग है इस पूरे भाग में से हम, हम घटा देंगे तो हमारा ऐसा भाग आएगा जो जल के अंदर है। जब इसका लासा लेंगे आठ आएगा, ये आठ माइनस एक सात बटे आठ, यानी कि जो जल के अंदर भाग है उसका आयतन क्या है, सात बटे आठ भाग। तो ये जो क्वेश्चन नंबर थ्री है इसका जो ऑप्शन नंबर डी है वो हमारा क्या होगा, राइट आंसर।
क्वेश्चन फोर्थ, क्वेश्चन फोर्थ क्या है? यदि लॉग थ्री की power x minus two y equal to twenty seven है, कॉमा लॉग सेवन की power three x plus y equal to one upon forty nine है, तो हमें एक्स और वाई की वैल्यू निकालनी है। और ये जो चार ऑप्शन दिए गए हमें राइट ऑप्शन में टिक करना है। तो हमें एक तो दिया लॉग थ्री की power x minus two y equal to कितना, ट्वेंटी सेवन दिया है। अब ये लॉग थ्री की power x minus two y ऐसी, अब इस ट्वेंटी सेवन को मैं क्या लिख सकता हूँ, थ्री की पावर थ्री। अब यहाँ जो ये इक्वल में ये जो बराबर के इधर नंबर दिए उनका बेस क्या है, आपस में बराबर है। तो एक फॉर्मूला होता है कि अगर बेस आपस में बराबर है तो उनकी पावर भी आपस में क्या होनी चाहिए, बराबर होनी चाहिए। यानी कि x माइनस टू वाई बराबर किसके होगा, थ्री के होगा। इसे हम क्या मान लेंगे, समीकरण एक। और हमें क्या दिया, और हमें दिया था लॉग सेवन की power three x plus y equal to one upon forty nine. अब ये वन अपॉन फोर्टी नाइन है, ये फोर्टी नाइन को हम क्या लिख सकते हैं, सेवन का स्क्वायर। अब यानी कि सेवन की पावर टू, अब ये सेवन की पावर टू ऊपर जाएगी तो किसकी हो जाएगी, माइनस की। और यहाँ हमारा क्या है, लॉग सेवन की power three x plus y, यहाँ भी हमारा बेस क्या है, सेम है, तो ये जो पावर्स पे हैं ये आपस में क्या होंगी, बराबर होंगी। तो यानी कि three x plus y equal to क्या होगी, माइनस टू। ये क्या होगी, समीकरण दो। अब समीकरण एक और समीकरण दो को हल करके हम क्या निकाल लेंगे, एक्स और वाई की वैल्यू। तो हमारी समीकरण एक क्या है, समीकरण एक है x minus two y equal to three, और समीकरण टू क्या है, three x plus y equal to minus two. अब इन दोनों समीकरणों को हम किस विधि से हल करेंगे, विलोपन विधि से। तो विलोपन विधि में क्या करते हैं हम, सबसे पहले किसी एक चर को कैंसिल करते हैं, काटते हैं। अगर हम आप वाई से वाई को काटना है तो यहाँ क्या करनी पड़ेगी, दो से गुणा करनी पड़ेगी समीकरण दो में। तो समीकरण दो में तो हम दो से गुणा कर देंगे, समीकरण एक हमारी ऐसी रहेगी x minus two y equal to three. अब समीकरण दो में हम दो से गुणा कर दे रहे हैं तो टू थ्री या सिक्स, यानी कि दो तीन छः, दो की वाई में होगी तो दो वाई प्लस माइनस माइनस दो दूनी चार, ये समीकरण दो हो गई। अब हम यहाँ क्या लिखेंगे, जोड़ने पर। जब हम जोड़ने पर लिखेंगे तो ये वाई वाली टर्म आपस में कैंसिल, क्यों, क्योंकि ये माइनस का टू वाई, ये प्लस का टू वाई, और सिक्स एक्स और एक्स कितना हो जाएगा, सेवन एक्स। अब माइनस का फोर प्लस का थ्री कितना बचेगा, माइनस का वन। यहाँ से x इक्वल टू कितना आ जाएगा, माइनस वन अपॉन सेवन। ये x की वैल्यू आ गई, इसे हम कहाँ कहाँ लगा देंगे, समीकरण एक में। समीकरण एक में हम x की जगह कितना रखेंगे, माइनस वन अपॉन सेवन। ये माइनस टू वाई ऐसे इक्वल टू थ्री भी ऐसे। अब ये माइनस टू वाई ऐसे ही थ्री ऐसे, ये माइनस का वन बाई सेवन इधर आके प्लस का वन बाई सेवन, ये माइनस टू वाई ऐसे इस तीन के बटे में एक मान के एक और सात का क्या ले लिया, लासा। ऊपर कितना हो जाए, इक्कीस प्लस एक, टू वाई इक्वल टू इक्कीस प्लस एक बाईस बटे सात। अब दो से ये बाईस ग्यारह बार में कैंसिल, तो y इक्वल टू कितना आ गया? माइनस ग्यारह बटे सात। तो x की वैल्यू कितनी आ गई? Minus one upon seven. Y की वैल्यू कितनी आ गई? माइनस इलेवन अपॉन सेवन। तो ये जो हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, इसका जो ऑप्शन नंबर ए है वो हमारा क्या होगा? राइट आंसर होगा। क्वेश्चन फाइव, क्वेश्चन फाइव क्या है? निम्न में से कौन सा व्यंजक गलत है? यानी कि हमें ये चार व्यंजक दिए गए हैं, इसमें ये बताना है कि कौन सा व्यंजक गलत है। तो हमें एक एक करके क्या करना पड़ेगा? चेक करना पड़ेगा। तो पहला व्यंजक क्या है हमारा? Log one into two into three equal to क्या है हमारा? Log one plus log two plus log three. अब हमारा एक फॉर्मूला होता है, क्या होता है फॉर्मूला? कि log m into n equal to क्या होता है हमारा? Log m plus log n। ऐसे यहाँ log one into log two into log three हमारा क्या हो जाएगा इस फॉर्मूले से? Log one plus log two plus log three. यानी कि ये जो पहला एक्सप्रेशन दिया, यानी कि जो पहला व्यंजक दिया वो हमारे क्या दिया? सही दिया है। अब हम दूसरे व्यंजक को चेक करते हैं। तो हम दूसरे व्यंजक की जो ये लेफ्ट हैंड साइड है उसे लेते हैं और उसे हम उसे हम क्या करेंगे? हल करेंगे। अगर हल करके एक आ गया तो तो ये हमारा जो दूसरा व्यंजक है वो भी सही होगा। अगर इस लेफ्ट हैंड साइड को हल करके वन नहीं आता तो ये दूसरा वाला व्यंजक हमारा गलत होगा। अगर ये गलत आ गया तो इसका मतलब ये दोनों हमारे क्या होंगे? सही होंगे। तो हम इन दोनों को चेक नहीं करेंगे। तो हम देखते हैं जो व्यंजक दूसरा दिया उसकी हम क्या लेते हैं? लेफ्ट हैंड साइड क्या है वो हमारी? लॉग ए की पावर एन अपॉन बी की power n plus log b की पावर एन अपॉन सी की power n plus log c की पावर एन अपॉन ए की पावर एन। अब हम इसमें एक फॉर्मूला लगाएंगे। क्या फॉर्मूला एक होता है लॉग एम अपॉन एन, एक हमारा फॉर्मूला होता है log m into n. Log m into n क्या, यही वाला जो अभी हमने यूज किया है, ये वाला हमने अभी कौन सा यूज किया है कि लॉग एम इंटू एन हमारा क्या होता है? Log m plus log n, ये फॉर्मूला। तो ये इसे हम एम मान लें, इसे हम एन मान लें, इसे ओ मान लें जैसे, यानी कि ये लेफ्ट हैंड साइड के ये जो फॉर्मूले की जो लेफ्ट हैंड साइड है, लेफ्ट हैंड साइड है इस, इस फॉर्म में दिया है। तो हम इसे क्या लिख देंगे? लॉग एम इंटू एन की फॉर्म है, इस फॉर्म से इस फॉर्मूले में लिख लेंगे। तो लॉग ए की पावर एन यानी कि ये लॉग एम हो गया इंटू एन, एन की जगह बी की पावर एन अपॉन सी की पावर एन, ओ की जगह क्या सी की पावर एन अपॉन ए की पावर एन। तो ये फॉर्मूला इसमें जब अप्लाई किया तो ये आ गया हमारा। अब क्या होगा, ए की पावर एन से ए की पावर एन कैंसिल, बी की पावर एन से बी की पावर एन कैंसिल, सी की पावर एन से सी की पावर एन कैंसिल, तो क्या बचा? लॉग वन बचा। और लॉग वन की वैल्यू कितनी होती है? ज़ीरो होती है। यानी कि जब हमने इस लेफ्ट हैंड साइड को हल करा तो हमारा क्या आया? ज़ीरो आया। जबकि यहाँ जो हमारा दूसरा व्यंजक दिया है इसमें क्या दिया है? राइट हैंड साइड में वन दिया है। तो ये यानी कि दूसरा व्यंजक क्या हमारा गलत है। यानी कि जो क्वेश्चन नंबर फाइव है उसका ऑप्शन नंबर बी हमारा क्या होगा? Right answer.
क्वेश्चन सिक्स क्वेश्चन सिक्स क्या हमारा, यदि ए की पावर एक्स इंटू सी की पावर माइनस टू एक्स बराबर बी की power three x plus one हो तो एक्स का मान होगा। हमें ये व्यंजक दिया है, इसमें से क्या निकालना है, एक्स का मान निकालना है। और ये जो चार ऑप्शन दिए गए हैं इसमें से राइट ऑप्शन में टिक करना है। तो हमें क्या व्यंजक दिया है, ए की पावर एक्स सी की power minus two x equal to B की power three x plus one. तो हम क्या लिखेंगे, लिखेंगे दोनों तरफ लॉग लेने पर, दोनों तरफ लॉग लेने पर। तो लेफ्ट हैंड साइड में लॉग लेंगे तो लॉग ए की पावर एक्स सी की power minus b x equal to right hand side में हो जाएगा लॉग बी की power three x plus one. अब हम फॉर्मूला जानते हैं क्या, एक तो हम जानते हैं कि लॉग एम इंटू एन बराबर क्या होता है हमारा log m plus log n. और एक फॉर्मूला क्या जानते हैं हम, एक फॉर्मूला जानते हैं कि लॉग एम की पावर एन होता है तो ये एन हमारे कहाँ जाता है लॉग से पहले, यानी कि हो जाता है एन लॉग एम। तो ये जो लेफ्ट हैंड साइड है इसमें हमारा पहला वाला फॉर्मूला अप्लाई होगा, यानी कि ये m की जगह ये n की जगह है और दोनों इंटू में है। लॉग m इंटू एन हमारा कितना होता है लॉग m प्लस एन, तो ये हमारे क्या हो जाएगा लॉग ए की power x plus log c की पावर माइनस टू एक्स। यहाँ हो रहा है दूसरा वाला फॉर्मूला अप्लाई, लॉग m की पावर n क्या होता है एन लॉग एम, ये हमारे क्या है एन की जगह, तो ये क्या आ जाएगा लॉग से पहले आ जाएगा, यानी कि हो जाएगा three x plus one equal to क्या है three x plus one into क्या हमारा लॉग बी है। अब ये अब यहाँ हो रहा फिर से अप्लाई लॉग एम की पावर एन, लॉग एम की पावर एन क्या होता है एन लॉग एम, यहाँ भी लॉग एम की पावर एन, अभी माइनस टू एक्स कहाँ आएगा लॉग से पहले, यहाँ क्या बचा हमारा लॉग सी इक्वल टू, अब थ्री एक्स से मल्टीप्लाई होगी लॉग बी की पहले थ्री एक्स में होगी और वन में होगी, तो थ्री एक्स से जब होगी तो लॉग बी की तो three x log b, one से होगी तो लॉग बी। अब ये हमारा एक्स लॉग है हमारा ऐसे ही, माइनस का टू एक्स लॉग सी हमारा ऐसे ही, अब ये प्लस का इधर आके किसका हो जाएगा माइनस का three x log b equal to क्या बचा हमारा लॉग बी। अब ये हमारी जो तीन टर्म है इसमें क्या कॉमन आ रहा है एक्स कॉमन आ रहा है, जब एक्स कॉमन लेंगे तो यहाँ क्या बचेगा log a minus two log c minus three log b equal to क्या बचा हमारा लॉग बी बचा। अब x इक्वल टू क्या होगा हमारा x इक्वल टू हो जाएगा लॉग बी, ये जो मल्टीप्लाई वाला ये कहाँ जाएगा इसके बटे में लॉग बी के, log a minus two log c minus three log b. तो ये ये किसकी वैल्यू आ गई एक्स की वैल्यू आ गई। तो ये जो हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स है इसका जो हमारा ऑप्शन नंबर सी है वो हमारा क्या होगा राइट आंसर।
क्वेश्चन सेवन्थ क्वेश्चन सेवन्थ क्या यदि log x plus y base five equal to one तथा log four base three plus log x base three plus log y base three equal to two हो तो x एवं वाई के मान होंगे। हमें क्या निकालने हैं? X और y के मान निकालने हैं। और ये जो चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से राइट ऑप्शन में टिक करना है। तो हमें पहला क्या दिया? पहला दिया हमें log x plus y base five equal to क्या है? वन है। अगर हम यहाँ से log हटाएँ तो x plus y equal to क्या होगा? फाइव की power one. X plus y equal to कितना हो जाएगा? फाइव। इसे हम क्या मान ले रहे हैं? समीकरण एक। और हमें क्या दिया? और हमें दिया है log four log four base three plus log x base three plus log y base three equal to क्या दिया? टू दिया है। अब हम एक फॉर्मूला जानते हैं क्या? कि log m into n क्या होता है हमारा? Log m plus log n। तो ये जो है हमारा, ये इस फॉर्म में दिया log m plus log n की फॉर्म में तो हम इसे किसमें, किस फॉर्म में लिख देंगे? Log m into n की फॉर्म में। तो ये हो जाएगा log four into x into y. ये जो फॉर्मूला है हमारा राइट हैंड साइड से लेफ़्ट हैंड साइड में अप्लाई हुआ है। इक्वल टू क्या हमारा? टू है। बेस क्या है? थ्री है। अब अगर मैं इस लॉग को हटाऊं तो four x y equal to क्या हो जाएगा? थ्री की पावर टू। अब फोर एक्स वाई थ्री की पावर टू मतलब नाइन। अब यहाँ से एक्स वाई की वैल्यू कितनी आ जाएगी? नाइन अपॉन फोर आ जाएगी। अब इसे हम क्या मान ले रहे हैं? समीकरण दो। अब हम एक फॉर्मूला जानते हैं क्या कि x माइनस वाई का होल स्क्वायर जो होता है, हमारे क्या होता है? X माइनस वाई का होल स्क्वायर होता है x प्लस वाई का whole square minus four x y. अब x प्लस वाई की वैल्यू कितनी है? फाइव है तो फाइव का square minus four into x y की वैल्यू कितनी है? नाइन अपॉन फोर। अब फाइव का स्क्वायर कितना होता है? ट्वेंटी फाइव, फोर से four cancel nine, twenty five में से नाइन जाएगा तो सिक्सटीन, इक्वल टू में क्या है हमारा एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर। अब ये जब स्क्वायर हटेगा तो इस सिक्सटीन में क्या चढ़ जाएगा? अंडर रूट। अब एक्स माइनस वाई ऐसे ही हमारा। अब सिक्सटीन का हमारा स्क्वायर रूट क्या होता है? प्लस माइनस फोर। इसे हम क्या मान ले रहे हैं? हम समीकरण थ्री। अब समीकरण एक के साथ एक बार हम लेंगे समीकरण तीन को, फोर को प्लस में लेकर, और एक बार हम समीकरण एक के साथ समीकरण दो को, तीन को लेंगे, तब हम क्या लेंगे? एक बार माइनस में लेंगे। तो x और y की कितनी वैल्यू आएँगे यहाँ? दो दो वैल्यू आएँगी। क्यों आएँगी? क्योंकि हमारी ये जो फोर है वो हमारे किसमें है? प्लस माइनस में है। तो हम एक बार क्या लेंगे? इस फोर को प्लस और एक बार माइनस। तो हम पहले सॉल्व करेंगे, क्या लेंगे? प्लस लेके।
हमने क्या करा, समीकरण एक ले ली, समीकरण तीन। समीकरण तीन जो है समीकरण एक के साथ कितने बार ली, दो बार, क्योंकि जो हमारा फोर आया था वो हमारा किसका आया था, प्लस माइनस का आया था। अब हम इसे सॉल्व करेंगे। अब जब हम यहाँ लिखेंगे जोड़ने पर, जब हम यहाँ जोड़ने पर लिखेंगे तो plus minus y cancel, x और एक्स टू एक्स, फाइव और four nine, x equal to कितना आ गया, नाइन अपॉन टू। अब इस एक्स की वैल्यू को कहाँ रखेंगे, इस समीकरण एक में, तो हो जाएगा nine upon two plus y equal to five, y equal to होगा five minus nine upon two. पाँच के बटे में एक मान के एक और दो का क्या लेंगे, लासा, एक की दो में भाग दो बार में जाएगी, दो की पाँच में गुणा हो जाएगी। अब दस में से नौ हो गया एक बटे दो। एक बार x की वैल्यू नाइन अपॉन टू है तब y की वैल्यू वन अपॉन टू आई है। अब हम यहाँ फिर से सॉल्व करेंगे, जब यहाँ लिखेंगे जोड़ने पर तो ये plus minus y cancel, x x x और एक्स टू एक्स, फाइव में से फोर जाएगा वन, और यहाँ x की वैल्यू कितनी आ गई वन अपॉन टू। इसे हम कहाँ रखेंगे अब समीकरण एक में, समीकरण एक में x की जगह कितना रखेंगे one upon two plus y equal to five, तो y इक्वल टू कितना हो जाएगा five minus one by two. अब एक और दो का हम क्या लेंगे लासा, तो ये कितना हो जाएगा टेन माइनस वन, तो y इक्वल टू कितना हो गया हमारा नाइन अपॉन टू आ गया हो गया। तो हमारी x की कितनी वैल्यू आ गई, दो आ गई, एक नाइन बाई टू एक वन बाई टू, और y की दो, एक वन बाई टू और एक नाइन बाई टू। तो जो ये समीकरण के हल हैं कितने, दो हल आए। तो हमारा आंसर क्या हो गया, nine by two comma one by two, और दूसरा क्या है one by two comma nine by two. ये समीकरण क्या हो गए, हल हो गए जो हमें क्वेश्चन में दी थी। तो ये जो हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन है, इसका जो ऑप्शन नंबर बी है वो हमारा क्या होगा, right answer. Question eighth, question eighth क्या है, log one plus one upon three base three plus log one plus one upon four base three plus log one plus one upon five base three plus dot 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 plus log one plus one upon twenty four base three का मान है। हमें ये जो व्यंजक दिया है इसका क्या निकालना है, मान निकालना है। और ये जो चार ऑप्शन दिए गए हैं इसमें से राइट ऑप्शन में टिक करना है हमें। तो क्या दिया हमें, हमें दिया log base three one plus one upon three plus दिया log one plus one by four base three plus दिया log one plus one upon five base three plus log base three one plus one upon twenty four. अब चूंकि हम एक फॉर्मूला जानते हैं क्या, कि log अभी फॉर्मूला बाद में, पहले इसमें हम क्या करते हैं, इसे हम इसमें लासा लेके इसे थोड़ा सॉल्व कर लेते हैं। एक और तीन का लासा तीन, तो ऊपर क्या आएगा तीन प्लस एक प्लस लॉग बेस थ्री ऐसे ही, यहाँ एक और चार का लासा चार, तो ऊपर क्या आ जाएगा चार प्लस एक प्लस लॉग बेस थ्री ऐसे ही, एक और पाँच का लासा ऊपर क्या आएगा पाँच प्लस एक, ऐसे ही हम यहाँ भी लासा लेंगे, यहाँ कितना आएगा चौबीस, तो ऊपर हमारा क्या हो जाएगा चौबीस प्लस एक। अब हमारे क्या होगा, ये लॉग बेस थ्री ऐसे ही तीन और एक कितना चार बटे तीन प्लस लॉग बेस थ्री ऐसे ही चार और एक पाँच बटे चार प्लस लॉग बेस थ्री पाँच और एक छः बटे पाँच प्लस लॉग बेस थ्री ऐसे ही चौबीस और एक पच्चीस बटा चौबीस। अब फॉर्मूला होता है कि लॉग एम इंटू एन क्या होता है हमारा log m plus log n, ये हमारा फॉर्मूला होता है। अब इस फॉर्मूले को इसमें अप्लाई करेंगे, ये जो लेफ्ट हैंड साइड से ही राइट हैंड साइड में फॉर्मूला फॉर्मूला अप्लाई होगा। यहाँ लॉग एम की जगह फोर अपॉन थ्री, एन की जगह फाइव पॉइंट फोर है, ऐसे ही आगे भी और टर्म दिए हैं। तो हम क्या लिख देंगे इसे लॉग बेस थ्री तो ऐसे ही, अब एम इंटू एन तो एम की जगह ये, एन की जगह फाइव पॉइंट फोर, ऐसे ही आगे ये टर्म दिए सिक्स अपॉन फाइव, ऐसे ही क्या दिया लास्ट में ट्वेंटी फाइव पॉइंट फोर। तो हमने इसमें क्या कर दिया, फॉर्मूला अप्लाई कर दिया ये वाला, और कहाँ से अप्लाई करा, राइट हैंड साइड से लेफ्ट हैंड साइड में। अब हमारा लॉग बेस थ्री ऐसे ही, ये फोर से फोर कैंसिल, ये फाइव से फाइव कैंसिल, ऐसे यहाँ सिक्स से सिक्स कैंसिल होगा, और ये सेवन से सेवन भी कैंसिल होगा, ऐसे ट्वेंटी फोर से ट्वेंटी फोर भी कैंसिल होगा। तो यहाँ नीचे तो सिर्फ एक ये पहली वाली टर्म बचेगी थ्री, और यहाँ ऊपर लास्ट वाली टर्म ट्वेंटी फोर, तो हमारा क्या बचेगा ट्वेंटी फाइव अपॉन थ्री। अब ये हमारा लॉग, अब एक फॉर्मूला हम और जानते हैं कि लॉग एम अपॉन एन क्या होता है हमारा log m minus log n, तो ये लॉग एम अपॉन एन, तो ये लॉग ट्वेंटी फाइव हो जाएगा माइनस लॉग थ्री हो जाएगा, और बेस क्या है दोनों में थ्री है। अब ये लॉग बेस थ्री ऐसे ही ट्वेंटी फाइव को हम क्या लिख देंगे पाँच की पावर दो, यानी कि पाँच का वर्ग, पाँच की पावर दो, और ये लॉग तीन बेस तीन की वैल्यू कितनी हो जाएगी वन हो जाएगी। अब ये फॉर्मूला हम जानते हैं एक और क्या कि लॉग एम की पावर एन क्या होता है हमारा एन लॉग एम, ये तो दो कहाँ जाएगा लॉग से पहले, तो ये हो जाएगा दो लॉग पाँच, बेस कितना तीन माइनस वन। ये इस क्वेश्चन का क्या हो गया आंसर हो गया। तो ये जो हमारा क्वेश्चन नंबर एट है, इसका जो ऑप्शन नंबर ए है वो हमारा क्या होगा right answer. Question nine, question nine क्या हमारा दिया गया है कि लॉग टू की वैल्यू है zero point three zero one zero, log three की वैल्यू दी हमें zero point four seven seven one, लॉग सेवन की वैल्यू दी है zero point eight four five one, तो हमें किसका मान निकालना है, log five two five upon sixty four, यानी कि लॉग पाँच सौ पच्चीस बटे चौंसठ का मान निकालना। और सब में बेस कितना दिया है, दस दिया है। और ये जो चार ऑप्शन दिए गए हैं इसमें से राइट ऑप्शन में टिक करना है हमें। तो जो हमें क्या दिया, लॉग पाँच सौ पच्चीस बटे चौंसठ, बेस कितना है इनका दस, इसका मान हमें निकालना है। तो सबसे पहले हम इसमें लगाएंगे फॉर्मूला कौन सा वाला, ये वाला, कि लॉग एम अपॉन एन बराबर क्या होता है हमारा log m minus log n. अब यहाँ एम की जगह पाँच सौ पच्चीस है, एन की जगह चौंसठ है, तो लॉग एम अपॉन एन तो ये हो जाएगा लॉग एम, यानी कि लॉग पाँच सौ पच्चीस माइनस लॉग चौंसठ, बेस कितना है हमारा दस है। अब ये हमारा लॉग बेस दस ऐसे ही हम पाँच सौ पच्चीस को कितना लिख देंगे, जब पाँच सौ पच्चीस के हम क्या करेंगे अभाज्य गुणनखंड, तो हम इसे लिख सकते हैं पाँच गुणा पाँच गुणा तीन गुणा सात। ऐसे ही लॉग बेस दस ऐसे ही चौंसठ को हम क्या लिख सकते हैं, दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो, कितने बार आ जाएगा, छः बार दो आ जाएगा। अब ये लॉग बेस टेन ऐसे ही पाँच दो बार है तो हम इसे क्या लिख देंगे, पाँच की पावर दो गुणा तीन गुणा सात माइनस लॉग बेस टेन ऐसे ही ये दो छः बार है मल्टीप्लाई में, यानी कि तो दो की पावर कितना लिख देंगे, छः लिख देंगे। अब हम एक फॉर्मूला और जानते हैं क्या, कि लॉग एम इंटू एन हमारे क्या होता है, लॉग एम प्लस एन, और एक फॉर्मूला ये भी होता है कि लॉग एम की पावर एन क्या होता है, एन लॉग एम। अब ये जो log m into n into O ये जो है, ये पहला वाला फॉर्मूला इस पहली वाली टर्म है, तो ये एम की जगह ये एन की जगह ये आगे ऐसे और भी टर्म है, तो ये हो जाएगा लॉग फाइव की power two plus log three plus log seven. Base क्या है तीनों में, बेस टेन है। अब यहाँ अप्लाई हो रहा है लॉग एम की पावर एन, एन की जगह क्या है सिक्स, सिक्स कहाँ जाएगा लॉग से पहले, तो ये six log two base ten हो जाएगा हमारा। अब इक्वल टू ऐसे यहाँ भी लॉग एम के पावर एन बनना है, यहाँ एन की जगह क्या टू है, ये टू कहाँ जाएगा लॉग से पहले, तो ये हमारा आ जाएगा two log five base ten plus है हमारा log three base ten plus क्या हमारा log seven base ten minus six log two base ten है हम, हमारा। अब ये टू इस टू ऐसे ही इस लॉग फाइव बेस टेन की जगह हम क्या लिख सकते हैं, लॉग फाइव बेस टेन की जगह हम लिख सकते हैं log ten minus log two. क्यों लिखा हमने ऐसा, क्योंकि लॉग टेन माइनस टू यानी कि लॉग एम माइनस एन हमारा क्या होगा, log m upon n, two से फाइव कैंसिल, तो हमारा कितना आ जाएगा लॉग फाइव आ जाएगा। प्लस क्या हमारा log three base ten plus क्या हमारा log seven base ten minus क्या है six log two base ten.
अब क्या होगा हमारा टू ऐसे ही, ये लॉग दस की वैल्यू कितनी होती है, एक होती है, माइनस लॉग दो की वैल्यू हमें कितनी दी है क्वेश्चन में, लॉग दो की वैल्यू दी है zero point three zero one zero plus log three की वैल्यू कितनी दी है हमारी क्वेश्चन में, zero point four seven seven one, log seven की वैल्यू कितनी दी है, zero point eight four three one minus six ऐसे इन टू। अब ये लॉग दो की वैल्यू कितनी दी है हमें, लॉग दो की वैल्यू दी है zero point three zero one zero, ये हमारा ऐसे ही। अब दो ऐसे ही गुणा में, अब एक में से ये zero point three zero one zero हम घटाएंगे तो हमारा कितना आएगा zero point six nine nine zero plus क्या हमारा ये zero point four seven seven one plus ये zero point eight four three one minus, अब सिक्स की मल्टीप्लाई किससे होगी, zero point three zero one zero, तो हमारा क्या आ जाएगा वन पॉइंट एट जीरो सिक्स। अब दो की हमारी गुणा किसमें होगी, zero point six nine nine zero, तो हमारा कितना आ जाएगा one point three nine eight plus हमारा zero point four seven seven one ऐसे ही plus zero point eight four three one ऐसे ही minus one point eight zero six. अब ये, ये जो one point three nine eight zero point four seven seven one plus zero point eight four three one, जब तीनों जब हम ऐड होगा, ये जब तीनों को जोड़ेंगे तो हमारा कितना आएगा two point seven two, two zero two minus हमारा क्या वन पॉइंट एट जीरो सिक्स। अब इसमें से ये जब माइनस होगा तो हमारे क्या आ जाएगा zero point nine one four two, ये हमारा क्या हो गया आंसर हो गया। तो ये जो हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन है इसका जो ऑप्शन नंबर सी है वो हमारा क्या होगा right answer. Question ten, question ten क्या two log eleven upon thirteen plus two log one thirty upon thirty three minus log four upon nine का मान होगा। हमें इसका क्या निकालना है, मान निकालना है, और ये जो चार ऑप्शन दिए गए हैं इसमें से राइट ऑप्शन में टिक करना है। तो हमें क्या दिया है two log eleven upon thirteen plus two log one thirty upon thirty three minus log four upon nine, ये हमें क्या दिया हुआ है। अब हमें एक फॉर्मूला जानते हैं क्या, लॉग एम अपॉन एन का। लॉग एम अपॉन एन हमारा क्या होता है, log m minus log n. तो ये जो फॉर्मूला हमें इस पूरे में अप्लाई कर देंगे। तो टू तो ऐसे ही, ये लॉग एम अपॉन एन, यहाँ लॉग एम की जगह क्या इलेवन, एन की जगह थर्टीन, तो हमारा हो जाएगा log eleven minus log thirteen plus two ऐसे ही ऐसे यहाँ two log one thirty upon thirty three, तो ये हो जाएगा log one thirty minus log thirty three minus ऐसे ही लॉग एम अपॉन एन, तो ये हमारा क्या हो जाएगा log four minus log nine इक्वल टू, अब ये टू की हमारे अंदर क्या हो जाएगी, इसमें मल्टीप्लाई हो जाएगी, तो ये जाएगा two log eleven minus two log thirteen. ऐसे ही इस टू के अंदर मल्टीप्लाई होगी तो कितना हो जाएगा, ये two log one thirty minus two log thirty three. यहाँ जब ये ब्रैकेट हटेगी तो अंदर के सिंबल क्या हो जाएंगे, change, plus minus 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 plus, तो ये लॉग नाइन। अब ये टू लॉग इलेवन हमारा ऐसे ही, टू लॉग थर्टीन भी हमारा ऐसे ही, प्लस टू लॉग, अब इस वन थर्टी का हम क्या कर लेंगे, अभाज्य गुणनखंड, और अभाज्य गुणनखंड करके क्या लिख देंगे, दो गुणा पाँच गुणा तेरह, और ये माइनस टू लॉग, इस तैंतीस के भी अभाज्य गुणनखंड क्या हो जाएंगे, ग्यारह गुणा तीन, माइनस लॉग, इस फोर को हम क्या लिख देंगे, टू की पावर टू, प्लस लॉग, इस नाइन को क्या लिख देंगे, थ्री का स्क्वायर, यानी कि थ्री की पावर टू। अब ये हमारा टू लॉग इलेवन ऐसे ही, माइनस टू लॉग थर्टीन भी ऐसे ही, प्लस टू ऐसे ही। अब यहाँ फॉर्मूला बनना लॉग एम इंटू एन का, लॉग एम इंटू एन क्या होता है, ये हमारा एक फॉर्मूला होता है लॉग एम इंटू एन क्या होता है, log m plus log n, ये हमारा क्या होता है, एक फॉर्मूला होता है। इसे हम अप्लाई कर देंगे तो ये log m into n into O है, तो ये हो जाएगा log two plus log five plus log thirteen है। ऐसे ही यहाँ भी हमारा अप्लाई हो रहा है, तो ये माइनस टू ऐसे ही, ये कितना हो जाएगा log eleven plus log three. अब ये माइनस, अब ये लॉग एम की पावर एन बनना, लॉग एम की पावर एन क्या होता है हमारा, एन लॉग एम, ये हमारा फॉर्मूला होता है लॉग एम की power n, n log m. तो इस फॉर्मूले को हम क्या कर देंगे यहाँ पर अप्लाई, तो ये एन की जगह ऊपर वाला टू है, ये पावर वाला तो ये कहाँ जाएगा लॉग से पहले, तो ये जाएगा टू लॉग टू। यहाँ भी यही फॉर्मूला अप्लाई हो रहा है, तो टू कहाँ जाएगा लॉग से पहले, तो टू लॉग थ्री। तो हमारे क्या हो गया टू लॉग इलेवन ऐसे ही माइनस टू लॉग थर्टीन हमारा ऐसे ही, इस टू के अंदर क्या हो जाएगी मल्टीप्लाई, तो ये हो जाएगा two log two plus two log five plus two log thirteen. यहाँ इस माइनस टू के अंदर मल्टीप्लाई होगी तो ये जाएगा minus two log eleven plus minus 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 two log three, और हमारा क्या है माइनस टू लॉग टू और प्लस टू लॉग थ्री। अब ये टू लॉग इलेवन, ये minus two log two log eleven, ये दोनों किसके आपस में प्लस माइनस की तो आपस में कैंसिल, माइनस का टू लॉग थर्टीन और ये प्लस का टू लॉग थर्टीन, तो ये भी आपस में कैंसिल, और प्लस का टू लॉग टू माइनस का टू लॉग टू आपस में कैंसिल, माइनस का टू लॉग थ्री और प्लस का टू लॉग थ्री ये भी आपस में कैंसिल, तो क्या बचा टू लॉग फाइव। तो ये हमारा क्या हो गया आंसर हो गया टू लॉग फाइव। तो ये जो हमारा क्वेश्चन नंबर टेन है इसका जो ऑप्शन नंबर डी है वो हमारा क्या होगा right answer two log five.
क्वेश्चन इलेवन क्वेश्चन इलेवन क्या है हमारा? Seven log sixteen upon fifteen plus five log twenty five point twenty four plus three log eighty one upon four hundred का मान होगा। हमें इसका क्या निकालना है? ये जो व्यंजक दिया है, मान निकालना है। और इन सब में लॉग के साथ बेस क्या दिया है? टेन दिया है। और ये जो चार ऑप्शन दिए गए हैं, उसमें से राइट ऑप्शन में टिक करना है। तो हमें क्या दिया है? Seven log sixteen upon fifteen base ten plus five log base ten twenty five point twenty four plus three log base ten eighty one upon four hundred, ये हमें दिया है। अब इसमें क्या होगा हमारा? ये सेवन ऐसे ही। अब यहाँ लॉग एम अपॉन एन का फॉर्मूला बनना। लॉग एम अपॉन एन क्या होता है? Log m minus log n, यानी कि log sixteen minus log fifteen. Base क्या है? टेन है। ऐसे यहाँ भी लॉग एम अपॉन एन का फॉर्मूला अप्लाई हो रहा है। लॉग एम अपॉन एन क्या होता है? Log m minus log n plus three ऐसे ही। ऐसे हमारे यहाँ भी लॉग एम अपॉन एन का अप्लाई हो रहा है तो क्या हो जाएगा? Log eighty one minus log four hundred. अब ये सेवन हमारा ऐसे ही। अब लॉग सिक्सटीन बेस टेन है तो ये लॉग बेस टेन ऐसे ही। हम सिक्सटीन को क्या लिख सकते हैं? टू की power four minus log base ten ऐसे ही। इस फिफ्टीन को हम क्या लिख सकते हैं? Three into five plus five ऐसे ही हमारा। लॉग बेस टेन ऐसे ही। इस ट्वेंटी फाइव को हम क्या लिख सकते हैं? फाइव की पावर टू। अब ये माइनस लॉग बेस टेन, इस ट्वेंटी फोर को हम क्या लिख सकते हैं? टू की पावर थ्री इंटू थ्री। जब हम इसके क्या करेंगे? ट्वेंटी फोर के अभाज्य गुणनखंड, यानी कि टू से जब इसे कैंसिल करेंगे, फिर से करेंगे, फिर से करेंगे, तो तीन बार तो दो आ रहा और एक बार तीन आ रहा है, तो दो की पावर तीन गुणा तीन लिख दिया, प्लस तीन ऐसे ही लॉग बेस टेन ऐसे ही। जो एट्टी वन है, इस एट्टी वन को हम क्या लिख देंगे? थ्री की पावर फोर लिख देंगे, माइनस लॉग इस फोर हंड्रेड को क्या लिख देंगे? टू की पावर फोर इंटू फाइव की पावर टू। कब लिखेंगे? जब इसके हम क्या करेंगे? अभाज्य गुणनखंड करेंगे, अभाज्य उसके बाद ही हम लिख देंगे। अब हमारे क्या होगा? सेवन ऐसे ही यहाँ अप्लाई हो रहा है फॉर्मूला लॉग एम की पावर एन। लॉग एम की पावर एन होता है एन लॉग एम, यानी कि जो पावर होती है वो लॉग से पहले आ जाती है, तो ये आ जाएगा four log two base ten minus ऐसे ही यहाँ अप्लाई हो रहा है log m into n. Log m into n क्या होता है? Log m plus log n, यानी कि log three plus log five. Base क्या है हमारा? टेन है, ये प्लस फाइव हमारा ऐसे ही, यहाँ लॉग एम की पावर एन हो रहा है अप्लाई, तो ये टू कहाँ आ जाएगा हमारा, टू आ जाएगा पहले, तो ये हमारा क्या हो जाएगा two log five base ten minus यहाँ क्या हो रहा है log m into n, log m into n क्या होता है log m plus log n, base क्या हमारा टेन है, ऐसे ही इसमें प्लस थ्री ऐसे यहाँ ये हमारा, यहाँ लॉग एम की पावर एन तो फोर कहाँ जाएगा लॉग से पहले, तो ये four log three base ten minus यहाँ log m into n, log m into n क्या होता है हमारा log m plus log n, यानी कि लॉग टू की power four plus log five की पावर टू, ये हमारा फॉर्मूला अप्लाई हो गया। अब ये हमारा सेवन ऐसे ही, और ये four log two base ten भी हमारा ऐसे ही। अब ये जब मैं ब्रैकेट हटाऊंगा तो अंदर क्या आ जाएंगे सिंबल चेंज, ये क्या हो जाएगा minus log three base ten plus minus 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 log five base ten plus क्या हमारा ये फाइव और क्या two log five base ten. अब हम क्या हटाएंगे ब्रैकेट, तो प्लस माइनस माइनस, और ये लॉग एम की पावर एन यहाँ बनना है तो ये तीन का आ जाएगा लॉग से पहले आ जाएगा, तो तीन लॉग दो base ten plus minus minus फिर से। अब यहाँ भी लॉग एम की पावर एन तो ये हो जाएगा, यहाँ नहीं हो रहा क्योंकि यहाँ इस थ्री पे पावर नहीं है, तो ये हमारा ऐसे ही आ जाएगा लॉग थ्री बेस टेन। अब ये थ्री हमारा ऐसे ही, और ये four log three base ten. अब ये हम क्या हटाएंगे ब्रैकेट, तो प्लस माइनस माइनस, और ये फोर कहाँ आएगा लॉग से पहले, तो ये four, four log two base ten, यहाँ भी प्लस माइनस माइनस, ये टू कहाँ आ जाएगा लॉग से पहले, तो यहाँ आ जाएगा two log five base ten. अब इसका क्या हुआ, सेवन की इसमें अंदर मल्टीप्लाई होगी, ऐसी फाइव के अंदर मल्टीप्लाई होगी, ऐसी थ्री के अंदर मल्टीप्लाई होगी। जब सेवन के मल्टीप्लाई होगी तो हमारे क्या, क्या होगा, जब सेवन की फोर में होगी तो सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, और ये लॉग टू बेस टेन ऐसे ही प्लस माइनस माइनस। अब सेवन की इसमें होगी तो ये seven log three base ten ऐसी, और माइनस सेवन की इसमें होगी तो seven log five base ten ऐसी। यहाँ फाइव के अंदर मल्टीप्लाई होगी तो फाइव टू ज़ा टेन लॉग फाइव बेस टेन ऐसे ही, ऐसी थ्री में होगी तो फाइव थ्री ज़ा fifteen log two base ten ऐसे ही, minus five log three base ten ऐसे ही, ऐसे ही इस थ्री के अंदर होगी तो थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व लॉग थ्री बेस टेन, ऐसी थ्री की फोर में थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व लॉग टू बेस टेन, ऐसी थ्री की इस टू में थ्री टू ज़ा सिक्स लॉग फाइव बेस टेन ऐसे ही हमारा। अब क्या होगा इसमें, अब ये twenty eight log two base ten और एक ये हमारी लॉग टू वाली टर्म कौन सी है, एक ये हो गई लॉग टू वाली टर्म, एक ये हो गई लॉग टू वाली टर्म और एक ये हो गई। तो फिफ्टीन और ट्वेल्व कितना होगा, twenty seven log two base ten हो जाएगा, और ये ट्वेंटी एट में से जब माइनस होगा तो सिर्फ हमारा क्या हो जाएगा लॉग टू बेस टेन। अब हमारा क्या बचेगा, Minus seven log three base ten, ये लॉग थ्री वाली टर्म एक ये और एक ये एक ये। सेवन और फाइव कितना होगा? Twelve log three base ten, twelve log three base ten है। ये लॉग थ्री वाले टर्म सब आपस में क्या हो जाएगी? कैंसिल हो जाएँगी। अब माइनस का seven log five base ten, minus का six log five base ten, तो सात और छः कितना हो जाएगा? तेरह, यानी कि माइनस का तेरह लॉग फाइव बेस टेन और प्लस का कितना है? Ten log five base ten. अब ये लॉग टू बेस टेन ऐसे ही, अब ये इसमें से जब हमारा माइनस होगा तो हमारा कितना बचेगा? Minus three log five base ten ऐसे ही। अब हमारे एक फॉर्मूला होता है कि लॉग एम की पावर एन क्या होता है? एन लॉग एम। ये एन है, एन लॉग एम की जगह क्या फाइव है, एन की जगह थ्री है, ये थ्री कहाँ जाएगा? फाइव की पावर में। तो ये लॉग टू बेस टेन तो ऐसे ही हो जाएगा लॉग फाइव की पावर थ्री बेस टेन। अब ये लॉग टू बेस टेन ऐसे ही माइनस लॉग बेस टेन ऐसे फाइव की पावर थ्री कितना होता है? वन ट्वेंटी फाइव। अब ये लॉग एम माइनस एन हो रहा है, log m minus n, log m minus n हमारा क्या होता है? Log m minus log n हमारा होता है log m upon n, log m upon n होता है हमारा log m minus log n, तो मैं इसे क्या लिखूंगा? Log two upon one twenty five और बेस कितना है? टेन है। तो ये हमारा क्या हो गया, इसका आंसर हो गया कितना? Log two one upon twenty five base one twenty five. तो ये जो हमारा क्वेश्चन नंबर इलेवन है, इसका जो ऑप्शन नंबर बी है वो हमारा क्या होगा? Right answer. Question twelve, question twelve क्या है? समीकरण फोर की पावर एक्स माइनस थ्री की power x minus one upon two equal to three की power x plus one upon two minus four की power x minus one upon two में एक्स का मान होगा। हमें ये व्यंजक दिया, क्या दिया? फोर की पावर एक्स माइनस थ्री की power x minus one by two equal to three की power x plus one by two minus four की power x minus one by two. तो ये इस क्वेश्चन को हम कैसे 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 हल करेंगे? ऑप्शन से, यानी कि हम ऑप्शन में देख एक्स की जगह पहले वन रखेंगे लेफ्ट हैंड साइड में भी और राइट हैंड साइड में। अगर वन रख के हमारी लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड आपस में क्या आ गई, बराबर आ गई, तो जो एक्स का मान होगा वो हमारा क्या होगा? एक होगा। अगर एक से नहीं आएगा फिर हम क्या रख के देखेंगे, माइनस तीन बटे दो रख के देखेंगे लेफ्ट हैंड साइड में भी राइट हैंड साइड में भी। अगर माइनस तीन बटे दो रख के लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड आपस में बराबर हो गई तो ये होगा हमारा आंसर, एक्स की वैल्यू ये होगी, वरना ये, वरना ये, इन चारों में से एक ऑप्शन होगा। तो हम सबसे पहले एक्स की क्या रख के देखेंगे, एक्स की जगह वन रख के देखेंगे लेफ्ट हैंड साइड में और राइट हैंड साइड दोनों में। तो जब एक्स की जगह वन रखेंगे तो होगा फोर की पावर वन, थ्री की power one minus one by two equal to में थ्री की power one plus one by two minus four की power one minus one by two. अब फोर की पावर वन तो फोर होगा, अब ये जब ये इसमें एलसीएम लेकर सॉल्व करेंगे तो ये हमारा कितना हो जाएगा one by two equal to ये कितना हो जाएगा three by two minus four की पावर वन बाई टू।
यानी कि ये अलग अलग आ रहे हैं, लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड आपस में बराबर नहीं आ रही हैं, तो यानी कि x की वैल्यू वन नहीं हो सकती। अब हम इसी x ये जो व्यंजक दिया है इसमें हम क्या रख के देखते हैं, पहले वन रख के देख ले, अब हम रख के देख ले रहे हैं x की जगह कितना, तीन बटे दो रख के देख लेते हैं। अगर तीन बटे दो से भी नहीं आएगा आंसर, फिर माइनस वन, फिर माइनस थ्री बाई टू, तो x की जगह कितना रखेंगे, तीन बटा दो। ये जो हमारा व्यंजक दिया है तो फोर ऐसे इस x की जगह कितना रखेंगे, तीन बटा दो माइनस थ्री ऐसे ही इस x की जगह कितने रखेंगे, तीन बटा दो माइनस एक बटा दो ऐसे ही बराबर इस तीन, इस x की जगह तीन बटा दो प्लस एक बटा दो ऐसे ही माइनस फोर, इस x की जगह कितना रखेंगे, x की जगह तीन बटा दो माइनस एक बटा दो ऐसे ही। अब ये चार है इसे हम क्या लिख देंगे, दो का वर्ग, चार को लिख देंगे दो की पावर दो गुणा ये तीन बटा दो हमारा ऐसे ही माइनस तीन। अब ये दो और दो को क्या लेंगे, लासा, तो ऊपर क्या है तीन माइनस एक, यहाँ भी दो और दो का लासा तो ऊपर तीन प्लस एक, यहाँ भी दो और दो का लासा तो ऊपर तीन माइनस एक। अभी दो से दो कैंसिल, तो यहाँ क्या बचा टू की पावर थ्री, यहाँ तीन में से एक जाएगा दो, बटे में कितना है दो, या तीन और एक चार, बटे में क्या है दो, अभी तीन में से एक गया दो, बटे में कितना है दो। अब दो की पावर तीन आठ हो गया, ये दो से दो कटा तीन की पावर एक बचा यानी कि तीन बचा, ये दो से दो कटा तीन की पावर दो बची, यहाँ ये दो से दो कटा चार की पावर एक यानी कि चार बचा। आठ माइनस तीन कितना हो गया, पाँच हो गया, ती, तीन का स्क्वायर नौ माइनस कितना है चार, ये पाँच और नौ में से चार गए पाँच, यानी कि लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड आ गई हमारी बराबर। कब आई, जब हमने x की वैल्यू कितनी रखी थ्री बाई टू, किसमें, इसमें जब हमने रखी x की वैल्यू थ्री बाई टू, तो यानी कि ये जो हमारा व्यंजक दिया था इसमें x का क्या मान होगा, तीन बटा दो होगा। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी होगा। तो जो ये हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है इसका ऑप्शन नंबर सी हमारा क्या होगा, right answer. Question thirteen, question thirteen क्या हमारा, यदि two log m base eight equal to p हो, comma log two m base two equal to q हो और q minus p equal to four हो तो m का मान होगा। और ये जो चार ऑप्शन दिए गए हैं इसमें से राइट ऑप्शन में टिक करना है। तो हमें क्या दिया है, two log m base eight equal to कितना दिया, पी दिया है। अब ये लॉग एम बेस एट तो ऐसे ही, ये जो मल्टीप्लाई वाले टू है ये कहाँ जाएगा, पी के अपॉन में। अब अगर मैं यहाँ से ये लॉग हटाता हूँ, लॉग हटाता हूँ, अगर हम लॉग ना हटाएं तब भी इसमें हमारा ये हो सकता है। कैसे करें, हमारा ये एक फॉर्मूला होता है कि लॉग ए बेस बी हमारा क्या होता है, log a upon log b. तो उस फॉर्मूले से हम इसे क्या देंगे, log m upon log eight equal to क्या है हमारा, इक्वल टू है हमारा पी अपॉन टू। अब हमारे क्या होगा इसमें, ये जो एट है तो ये लॉग एम तो ऐसे ही इस एट को हम क्या लिख देंगे? टू की पावर थ्री इक्वल टू क्या हमारा? पी अपॉन टू। अब ये लॉग एम ऐसे ही, यहाँ हमारा फॉर्मूला कौन सा वाला? लॉग एम की पावर एन, तो ये थ्री कहाँ जाएगा? लॉग से पहले यहाँ हो जाएगा three log two equal to क्या है? पी अपॉन टू। अभी जो थ्री है यहाँ किसके? लॉग एम के बटे में है, तो ये यहाँ जाएगा तो कहाँ जाएगा? पी के गुणा में जाएगा। तो ये log m upon log two, ये थ्री कहाँ जाएगा? पी के मल्टीप्लाई में, तो टू पी अपॉन कितना हो जाएगा वो? थ्री यहाँ जाएगा तो थ्री पी अपॉन टू। अब log m upon log two को हम क्या लिख देंगे फिर से? Log m base two equal to क्या है? थ्री पी अपॉन टू। इसे हम क्या इसे हम क्या मान ले रहे हैं? समीकरण एक मान ले रहे हैं। और हमें क्या दिया क्वेश्चन में? और हमें क्वेश्चन में दिया है log two m base two equal to क्या दिया हमारा? क्यू दिया है। अब यहाँ फॉर्मूला बनना log m into n, log m into n क्या होता है? Log m plus log n, base क्या है दोनों जगह टू है, इक्वल टू क्या है हमारा? क्यू है। अब लॉग टू बेस टू की वैल्यू कितनी होगी हमारी? वन होगी। क्यों? क्योंकि हमारा एक फॉर्मूला होता है कि log a base a equal to one, तो ये फॉर्मूला इसमें लगेगा log two base two equal to one plus क्या log m base two equal to q. अब log m base two equal to क्या हो जाएगा? क्यू माइनस वन। अब ये जो लॉग एम बेस टू की वैल्यू आई इसे हम कहाँ कहाँ रखेंगे? समीकरण एक में रखेंगे। समीकरण एक में यहाँ रखेंगे तो कितना हो जाएगा? Q minus one equal to three p upon two. अब ये टू की क्या, ये अब इसके बटे में एक मान के आपस क्या हो जाएगी? तिरछी गुणा, तो ये हो जाएगा टू ब्रैकेट में q minus one equal to three p. अब ये टू के अंदर मल्टीप्लाई होगी तो two q minus two equal to क्या? थ्री पी। और हमें क्वेश्चन में एक चीज़ और दी, क्या हमें क्वेश्चन में दिया है कि q minus p equal to कितना? फोर दिया है ये। अगर हम यहाँ से क्यू की वैल्यू निकालें तो कितनी हो जाएगी? फोर प्लस पी। अब इस क्यू की वैल्यू को इस क्यू की यहाँ पर रखेंगे, क्यू की जगह four plus p minus two है इक्वल टू क्या है? थ्री पी। अब टू के अंदर मल्टीप्लाई तो ये टू फोर ज़ा eight, two p minus two equal to कितना? थ्री पी। अब एट में से टू जाएगा कितना बचेगा? सिक्स इक्वल टू क्या? थ्री पी। तो यहाँ से पी की वैल्यू कितनी आ जाएगी हमारी? पी की वैल्यू आ जाएगी यहाँ से सिक्स। पी की वैल्यू सिक्स आ गई, हम इसे यहाँ पर रखेंगे जो हमें ये क्वेश्चन में दिया है। क्यू ऐसे ही फोर प्लस क्यू की जगह कितना, पी की जगह कितना निकाला? सिक्स, तो क्यू की वैल्यू कितनी आ गई? टेन आ गई। क्यू की वैल्यू टेन आ गई और पी की वैल्यू सिक्स आ गई। और हमें क्वेश्चन में क्या दिया था? क्वेश्चन में दिया था शुरू स्टार्टिंग में हमें क्या दिया था कि two log m base eight equal to p दिया है। तो यहाँ हम इस पी की जगह क्या लगाएंगे? पी की वैल्यू, पी की वैल्यू कितनी है? सिक्स है। तो यहाँ पी की जगह, पी की जगह कितना यूज़ करेंगे? सिक्स करेंगे। तो ये लॉग एम बेस एट ऐसे ही इस पी की जगह कितना लगेंगे? सिक्स लिखेंगे। अब टू से ये सिक्स हमारा कैंसिल कितने बार में? थ्री बार में हो गया कैंसिल। अब हमारे क्या, यहाँ क्या बचा? Log m base eight equal to three. अगर मैं यहाँ से लॉग हटाऊँगा तो एम इक्वल टू क्या हो जाएगा? एट की पावर थ्री, यानी कि एट की पावर थ्री यानी कि फाइव वन टू। तो एम की वैल्यू कितनी आ गई हमारी? फाइव हंड्रेड ट्वेल्व आ गई। तो जो हमारा आंसर होगा वो क्या हो गया? पाँच सौ बारह हो गया। तो ये जो हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, इसका जो ऑप्शन नंबर बी है वो हमारा क्या हुआ? Right answer. Question fourteen, question fourteen क्या है हमारा? लॉग रूट एट यानी कि root eight upon x square, base क्या है? रूट एट को, और क्या हमारे डिवाइड का symbol, log x root eight का होल स्क्वायर है इक्वल टू थ्री। इसमें हमें क्या क्या निकालना है? एक्स का मान निकालना। तो हमें क्या दिया? Log root eight upon x square, base भी कितना दिया? रूट एट, डिवाइड में क्या है? Log x base root eight का होल स्क्वायर है, इक्वल टू क्या है? थ्री। अब हमें क्या है, इसका कैसे होगा? ये log root eight upon x square base root eight ऐसे ही, इसको हमें डिवाइड किससे देना है? डिवाइड देना है इससे, किससे? Log x base root eight का होल स्क्वायर से, इक्वल टू क्या है? थ्री। इस थ्री के बटे में क्या मान लेंगे? वन मान लेंगे। अब यहाँ आपस में क्या कर देंगे हम? तिरछी गुणा। तो इस ऊपर वाले की जब एक से होगी तो हमारे यही आ जाएगा कितना? Log root eight upon x square, base कितना है? रूट एट, इक्वल टू अब थ्री की इसमें हो जाएगी मल्टीप्लाई हमारी, तो ये हमारा क्या हो जाएगा? Three log x root eight का होल स्क्वायर। ये थ्री कहाँ है हमारा? थ्री तो इससे बाहर है। अब हमारे क्या होगा यहाँ पर, अब ये यहाँ हमारा अप्लाई करेंगे इस वाली टर्म में लॉग एम अपॉन एन का formula. Log m upon n हमारा क्या होता है? Log m minus log n, तो ये हो जाएगा log m minus log n, और बेस क्या है यहाँ दोनों जगह? रूट एट, इक्वल टू क्या हमारा थ्री है, और ब्रैकेट में क्या है? Log x base root eight का होल स्क्वायर। अब हमारे क्या होगा? Log root eight base root eight की वैल्यू कितनी हो जाएगी? वन हो जाएगी। किस फॉर्मूले से? इस फॉर्मूले से, क्योंकि log a base a equal to क्या होता है? वन होता है, तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी? वन। माइनस क्या है हमारा? ये लॉग एम की पावर एन बनना। अब लॉग एम की पावर एन क्या होता है? लॉग एम की पावर एन होता है हमारा एन लॉग एम, यानी कि जो ये पावर है ये कहाँ जाएगी? लॉग से पहले, तो ये ये हमारा जो होगा टू लॉग एक्स, बेस कितना है? रूट एट है, इक्वल टू कितना हमारा? थ्री लॉग एक्स, बेस कितना है? रूट एट का होल स्क्वायर। अब ये भी जो प्लस वाली टर्म है इधर आके हमारी किसकी हो जाएगी? माइनस की हो जाएगी, तो minus three log x base root eight का होल स्क्वायर माइनस कितना? Minus two log x base root eight plus one equal to क्या है? जीरो है हम हमारा। अब हम इसमें मान लेंगे, क्या मान लेंगे? माना Log x base root eight equal to L मान ले रहे हैं। तो ये हमारा क्या हो जाएगा? Minus three L square minus two L plus one equal to zero. अब हम इस पूरे में हम क्या कर देंगे? माइनस से गुणा कर देंगे। तो ये हमारा हो जाएगा three L square plus two L minus one equal to zero. अब इसके हमारे क्या होंगे? गुणनखंड होंगे। इसके गुणनखंड क्या होंगे? हमारे एल प्लस वन और three L minus one equal to zero. अब हमारा क्या होगा? एक बार एल प्लस वन के इक्वल टू ज़ीरो लेंगे तो एल की वैल्यू कितनी आ गई? माइनस वन। अब यहाँ जो एल की वैल्यू आ रही है वो हमारी क्या ऋणात्मक आ रही है तो इसे हम छोड़ देंगे। दूसरी हमारी अगर एक बार three L minus one equal to zero लेंगे तो यहाँ थ्री एल इक्वल टू कितना हो जाएगा? Three L equal to one, L equal to one upon three. तो हमारी एल की वैल्यू कितनी आ गई? One upon three. हमने एल के इक्वल क्या माना था? हमने माना था log x base root eight equal to कितना माना था? एल माना था। अब ये log x base root eight ऐसे ही, इस एल की जगह क्या आ जाएगा हमारा? वन अपॉन थ्री। अब अगर यहाँ से ये लॉग हटेगा तो x इक्वल टू हमारा क्या आ जाएगा? रूट एट की पावर वन बाई थ्री। अब ये x इक्वल टू एट ऐसे ही ये जो रूट लगा इसका मतलब होता है power one by two into क्या हमारा वन बाई थ्री। अब एट ऐसे ही वन की वन से मल्टीप्लाई की वन, टू की थ्री से मल्टीप्लाई होगी तो सिक्स। अब x इक्वल टू एट को हम क्या लिख देंगे? टू की पावर थ्री इंटू क्या हमारी वन बाई सिक्स। अब थ्री वन से थ्री, थ्री टू से सिक्स, तो x इक्वल टू क्या आ गया? टू की पावर वन अपॉइंट टू, यानी कि x इक्वल टू क्या आ गया? रूट टू। हमें क्या निकालनी थी? रूट की वो x की वैल्यू, तो x की वैल्यू कितनी आ गई? रूट टू। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का जो हमारा ऑप्शन नंबर सी है वो हमारे क्या होगा? Right answer. Question fifteen, question fifteen क्या है हमारा? Two log fifteen upon two minus log twenty five upon eighty one plus three log two upon nine का सरलतम रूप क्या है? इसे हमें क्या करना है? सरल करना है। और ये जो चार ऑप्शन दिए गए हैं इसमें से राइट ऑप्शन में टिक करना है इसे सरल करके। तो हमें क्या दिया है? Two log fifteen upon two minus log twenty five upon eighty one plus three log two upon nine. अब ये टू ऐसे यहाँ बनना log m upon n, log m upon n क्या होता है? Log m minus log n. ऐसे यहाँ पर भी फॉर्मूला लग रहा है तो ये हो जाएगा, ये हमारा क्या हो जाएगा? Log twenty five minus log eighty one. अब प्लस थ्री ऐसे यहाँ भी हमारे क्या हो जाएगा? Log two minus log nine. अब हमारे क्या होगा इसमें? टू ऐसे ही इस लॉग फिफ्टीन, इस लॉग फिफ्टीन की जगह हम क्या ले, लॉग फिफ्टीन की जगह क्या आ जाएगा? फाइव इंटू थ्री, क्योंकि फाइव इंटू थ्री कितना होगा? फिफ्टीन माइनस लॉग टू हमारा ऐसे ही माइनस ये लॉग ट्वेंटी फाइव है, लॉग ट्वेंटी फाइव को हम क्या लिख देंगे? फाइव की power two minus log eighty one है, एट्टी वन को हम क्या लिख देंगे? थ्री की पावर फोर। कब लिखेंगे? इनके क्या करने पड़ेंगे पहले? अभाज्य गुणनखंड। जब अभाज्य गुणनखंड होंगे एट्टी वन के तो हमारे मल्टीप्लाई में तीन कितने बार आएगा? फोर बार आएगा, इसलिए हमने एट्टी वन को क्या क्या लिखा? थ्री की पावर फोर लिखा। अब ये प्लस थ्री ऐसे ही लॉग टू ऐसे ही, इस नाइन को हमने क्या लिख दिया? थ्री की पावर टू।
अब ये टू ऐसे यहाँ बनना log m into n log m into n क्या होता है? Log m plus log n और ये माइनस लॉग टू हमारा ऐसे ही। यहाँ लॉग एम की पावर एन लॉग एम की पावर एन क्या होता है? एन लॉग एम तो ये हो जाएगा टू लॉग फाइव यहाँ लॉग एम की पावर एन तो ये हो जाएगा फोर लॉग थ्री ये प्लस थ्री ब्रैकेट में लॉग टू ये लॉग एम की पावर एन हमारा क्या हो जाएगा? टू लॉग थ्री इस टू के अंदर क्या हो जाएगा हमारी मल्टीप्लाई तो ये हो जाएगा two log five plus two log three minus two log two. अब ये हमारा क्या होगा? प्लस माइनस माइनस तो minus two log five. Minus minus plus तो प्लस फोर लॉग थ्री। अब अंदर मल्टीप्लाई होगी, हो जाए three log two minus three two जा सिक्स सिक्स लॉग थ्री। अब ये हमारा प्लस का टू लॉग फाइव है और माइनस का टू लॉग फाइव है, आपस में क्या हो जाएँगे? कैंसिल। अब प्लस का टू लॉग थ्री और यहाँ हमारा ये प्लस का टू लॉग थ्री और प्लस का फोर लॉग थ्री, ये हमारे कितने हो जाएँगे? सिक्स लॉग थ्री और ये माइनस सिक्स लॉग थ्री, तो ये लॉग थ्री लॉग थ्री भी कैंसिल। प्लस का थ्री लॉग टू माइनस का टू लॉग टू, यानी कि थ्री लॉग टू में से जब टू लॉग टू जाएगा तो हमारा कितना बचेगा? लॉग टू। ये इसका क्या होगा? हमारा आंसर होगा। तो ये जो हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, इसका जो हमारा ऑप्शन नंबर बी है, वो हमारा क्या होगा? Right answer.